नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में मंगेश यादव के encounter पर अब सियासत लगातार तेज होती हुई नजर आ रही है। विपक्षी पार्टियां अब सत्ता पक्ष की पार्टी को घेर रही हैं। अब mangesh yadav एनकाउंटर मामले को जाति आधारित देखा जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी पर गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं। जहां पहले समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने इस पूरे मामले को लेकर सवाल खड़े किए और जांच की मांग की, और वहीं मंगेश यादव के encounter के बाद अब जांच मानवाधिकार आयोग के पास भी पहुंची, मजिस्ट्रेट के पास भी पहुंची। अब बड़ी मांग एक बार फिर से होती हुई नजर आ रही है। दरअसल आपको बता दें कि अखिलेश यादव के बाद अब आज़ाद समाज पार्टी के मुखिया और नगीना सीट से लोकसभा सांसद चंद्रशेखर आजाद ने भी सुर में सुर मिलाते हुए encounter पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने सुप्रीमकोर्ट से इस मामले का संज्ञान लेकर न्यायिक स्तर पर जांच की मांग की है। आपको बता दें, चंद्रशेखर आजाद ने encounter में मारे गए मंगेश यादव की मां के बयान का हवाला देते हुए कहा कि उसे रात को ही पूछताछ के लिए घर से उठा लिया गया था, तीसरे दिन गोली मार दी। नगीना सांसद ने इसे बेहद गंभीर घटना बताया और कहा कि ये जीने की आज़ादी के मौलिक अधिकारों की हत्या है। आपको बता दें, नगीना सांसद ने अपने सोशल मीडिया साइट पर लिखा, सुल्तानपुर में सर्राफा कारोबारी डकैती के मामले में आरोपी जौनपुर निवासी मंगेश यादव के encounter पर आरोपी की मां द्वारा उठाए गए सवाल बड़े गंभीर हैं। आपको बता दें, ये चिंता का विषय बन जाते हैं। encounter शासनिक हत्या का साधन बन गया है। शासनिक हत्या भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में प्राप्त जीवन की आज़ादी के मौलिक अधिकारों की भी हत्या है। मैं माननीय सुप्रीमकोर्ट से इस पूरे मामले में संज्ञान लेने के लिए निवेदन करता हूं। यहां पर उच्च स्तरीय न्यायिक जांच कराने का निवेदन भी करता हूं। अब इस पूरे मामले में देखना होगा कि क्या और नया मोड़ सामने आता है।